Hello friends, welcome to Agri Empire. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करूंगा आपका MP PAT 2024-25 की NEXT PROCESS क्या होने वाली है आपकी, अभी आपका क्या होने वाला है, किस कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, फीस कितनी लगेगी रजिस्ट्रेशन में, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या होने वाले हैं आपके, क्या लगने वाले हैं, कॉलेज कब मिलेगा, ये सारे जितने डाउट्स हैं आपके और अदर्स जितने डाउट्स हैं डाउट्स हैं आपके, वो सारे इस वीडियो में आज हम कवर करने वाले हैं। तो वीडियो का एंड तक जरूर बने रहना। और आपका अभी आपको बता दूं, आपको एक नेक्स्ट वीडियो मिलने वाली है एडिट के कट ऑफ के ऊपर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं जिन्होंने MP PAT और एडिट दोनों का एग्जाम दिया था या फिर एडिट का ही एग्जाम दिया था, ठीक है। तो Agri Empire को सब्सक्राइब कर लो और आप हमारे व्हाट्सअप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसका रीज़न बता दूं आप क्यों ज्वाइन हुए, क्योंकि देखो यहाँ पर जो है छोटी-छोटी अपडेट आपको यहाँ पर प्रोवाइड नहीं कर सकता यूट्यूब में, पर वहाँ पर मैं हर एक छोटी-छोटी और इम्पोर्टेंट अपडेट्स रहती हैं वहाँ पर आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। जैसे ही कोई अपडेट मिलती है वो आपको मैं वहाँ पर जल्द से जल्द दे पाता हूँ, समय से पहले ही WhatsApp group और टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाता है, इसलिए आप उसको ज्वाइन कर लेना, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहला आपका यहाँ पर क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, कौन-कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। सबसे पहले बात करें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट क्या है ये आपको मैं लास्ट में बताऊंगा, तो इसलिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना। यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्या है, कृषि महाविश्वविद्यालय जबलपुर के द्वारा एक नोटिस है। यहाँ पर दिया गया है कि आपको कौन-कौन से यहाँ पर सत्यापन हेतु प्रस्तुत किए जाने वाले दस्तावेज, मतलब कि आपको जो वेरिफिकेशन कराने जाना पड़ेगा ऑफलाइन आप जाओगे जिस कॉलेजेस में, वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगने वाले हैं उसी की यहाँ पर मैं नहीं बता रहा हूँ, ये सिर्फ जबल महा महाविद्यालय कृषि महाविद्यालय जबलपुर बता रहा है कि आपको कौन से लेकर आने हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आप मेरी बात मत मानिए, किसी और की बात मत, मत, मत मानिए, बाकी आप यहाँ पर जो है कृषि विश्वविद्यालय की बात मान लीजिए, ठीक है। यहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए जो कि आपको ऑफलाइन यहाँ पर वेरिफिकेशन करने के लिए लगेंगे, आप देख लीजिए। यहाँ पर सबसे पहला है प्रवेश में भाग लेने के लिए क्रिप्स इंडिया में किए गए ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट एवं शुल्क की भुगतान पावती, ठीक है। अभी ये आपकी प्रोसेस चलने वाली 12 से 17 तारीख तक आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन चलेगा। उसमें आपको चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी। चॉइस फिलिंग आप जैसे करते हो आपको उसको प्रिंट निकाल कर रख लेना है और उसी समय आपको 550 रुपये फीस पेमेंट करनी पड़ेगी। यही था आपका बहुत बड़ा डाउट कि फ़ीस कितनी लगने वाली है रजिस्ट्रेशन में, तो 550 लगने वाली है। उसका प्रिंट आपको निकाल कर रखना है, उसको यहाँ पर ये लगने वाला है आपको जब वहाँ पर आप अब जो है ऑफलाइन वेरिफिकेशन कराने जाओगे, ठीक है।
सेकंड में अहंकारी परीक्षा पीएटी की अंक सूची, यानी कि जो आपका पीएटी का जो रिजल्ट आया है ना, जो रिजल्ट आपके जो मोबाइल में है उसे आपको प्रिंट आउट करा कर निकाल कर रख लेना है, आगे आपको लगने वाली है वो, ठीक है। ऑफलाइन में ये सब देखा जाएगा आपका, ठीक है। दसवीं की अंक सूची, बारहवीं की अंक सूची, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। आय प्रमाण पत्र तीन साल से पुराना नहीं होना चाहिए, नया वाला ले जाना, ठीक है, ज़्यादा पुराना आय प्रमाण पत्र आपका नहीं चलेगा, ये आपको बता दूं, ठीक है। मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र, ये यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट है। मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र मतलब कि अगर आपका खुद है, आप 18 से ऊपर हो गए हो तो आपका खुद का मूल निवासी प्रमाण पत्र बन जाएगा। अगर आप 18 से कम हो तो आपके पिताजी का यहाँ पर मूल निवासी प्रमाण पत्र लगेगा। पर इम्पोर्टेंट, आपके पिताजी का तो लगेगा, बाकी उसमें आपका भी नाम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपके पिताजी का लग जाएगा, ठीक है, उसमें आपका नाम होगा तभी एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, नहीं तो नहीं करने वाले हैं। अब बात करें यहाँ पर कृषक प्रमाण पत्र यदि लागू हो, यदि आपका कृषक प्रमाण पत्र है तो ही ले जाइएगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। नौवा देखते हैं, स्वतंत्रता संग्राम सैनिक प्रमाण पत्र या विकलांग, विकलांग है ना प्रमाण पत्र यदि लागू हो, यदि आप यहाँ में तीनों में से कोई इस क्राइटेरिया को फिल करते हैं तो ही ले जाइएगा, नहीं तो कोई ज़रूरत या कोई दिक्कत नहीं होगी। गैप प्रमाण पत्र, यदि आपका यहाँ पर गैप हुआ है ट्वेल्थ निकालने के बाद एक साल का, तो आपको गैप प्रमाण पत्र भी लगेगा, ठीक है। इलेवन नंबर में क्या है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग प्रमाण पत्र, यानी कि E W S, E W S वाले होते हैं उनका एक ई डब्ल्यू एस यहाँ पर प्रमाण पत्र बनता है, सर्टिफिकेट बनता है, वो आपको यहाँ पर लगने वाला है। इंपॉर्टेंट है ये, अभी आपको कब लगेंगे, आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन करने के बाद लग, है ना, आपको ऑफलाइन जाकर इन सब डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा। उसके बाद आपको वहाँ से एक स्लिप मिलेगी, उस स्लिप को आपको संभाल कर रखना है, ठीक है। अब NEXT PROCESS क्या होने वाली है, यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बताने वाला हूँ, कौन कौन सी आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं ये आप देखिए। इसको पहले सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं आप कितने अंक पर जो है काउंसलिंग करा सकते हैं, S T, O B C, S T, E W S है ना, डब्ल्यू डी, यहाँ पर, यहाँ पर कोई भी मेंशन नहीं किया गया है। आपके कम से कम अगर दो अंक भी आते हैं M P P A T में तो आप काउंसलिंग करा सकते हैं। कोई भी कैटेगरी के लिए यहाँ पर कोई भी यहाँ पर अंक नहीं दिया गया है कि आप इतने अंक होंगे तभी आप काउंसलिंग करा पाएंगे, ठीक है। तो आप सभी काउंसलिंग कराना। अब सबसे यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करूँ तो यहाँ पर देखो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ये लिखा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं इच्छित महाविद्यालयों के प्राथमिकता का ऑनलाइन चयन एवं शुल्क भुगतान। इच्छित ऑनलाइन चयन का शुल्क भुगतान है ना, इच्छित क्या लिखा है, इच्छित कॉलेज का चयन एवं शुल्क भुगतान, यानी कि आपको जो पसंद है, जो कॉलेज आपके रैंक कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको मिल रहा है या आपको मिल सकता है, उस कॉलेज को फिल करना, ठीक है, यही होती प्रेफरेंस लिस्ट। और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रक्रिया है ये, 12 तारीख से स्टार्ट होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको प्रेफरेंस लिस्ट बनाना नहीं आता है तो आपको फिर से बार बार बता रहा हूँ कि अगर आपसे नहीं आता है तो मैं आपके लिए बना सकता हूँ बिल्कुल कम प्राइस में, ओनली फिफ्टी नाइन रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे और मैं आपको प्रेफरेंस लिस्ट बना कर दूंगा आपकी रैंक, कैटेगरी और स्कोर के अकॉर्डिंग, और आपको मैं गारंटी देता हूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको चाहिए तो आप यहां पर देख सकते हैं, मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको शो कर रहा होगा, इसी व्हाट्सअप नंबर पर आप मेरे को मैसेज करें और अपना रिजल्ट सेंड कर दें, चाहे आपने MP PAT का एग्जाम दिया हो, चाहे आपने एडिट का एग्जाम दिया हो, मैंने दोनों के ही एग्जाम की यहाँ पर आपको प्रेफरेंस लिस्ट बनाकर दूंगा ओनली फिफ्टी नाइन रुपीज़ में। ठीक है, और आपको जब तक आपका कॉलेज नहीं मिल जाता तब तक आपको गाइडेंस करूंगा और आपके सारे डाउट्स भी क्लियर करूंगा। मैंने अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स की प्रेफरेंस लिस्ट बनाई है पिछले साल भी, और उन्हीं प्रेफरेंस लिस्ट के मुकाबले उनका बेस्ट कॉलेज में हुआ है। ठीक है, सिलेक्शन तो थोड़ा छोड़ो, बेस्ट कॉलेज में हुआ है, तो आप अगर आप चाहें तो प्रेफरेंस लिस्ट बनवा सकते हैं। आपको यहाँ पर एक क्यू आर कोड दिख रहा है, इस पर स्कैन करना है और आपको फिफ्टी नाइन रुपीज़ जस्ट पे करने हैं और आपको मैं कुछ ही घंटों में आपकी प्रेफरेंस लिस्ट प्रोवाइड करा दूंगा। और आपको जो भी डाउट्स आते हैं आप कमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल, है ना, मैं आपके सारे कमेंट्स के रिप्लाई करूंगा। और एडिट के कट ऑफ के ऊपर भी वीडियो आएगी कुछ दिन में, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। ठीक है, यहाँ पर आपका बारह सत्रह आपने चॉइस फिलिंग कर ली, प्रेफरेंस लिस्ट आपको नहीं पता है प्रेफरेंस लिस्ट तो आप मेरे से कॉल कीजिए इसी व्हाट्सअप नंबर में, आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि प्रेफरेंस लिस्ट होती क्या है। ठीक है, अब यहाँ पर 18 से 21 तारीख के बीच आपको ऑफलाइन जाकर कौन-कौन से कॉलेज में आप ऑफलाइन जा सकते हैं, यहाँ पर भी ये दिया गया है। आप यहाँ पर अच्छे से देखेंगे गौर से तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर सारे कॉलेजेस की लिस्ट दी गई है। ठीक है, कौन-कौन से कॉलेजेस है एक बार मैं पढ़ के बता देता हूँ। कृषि महाविद्यालय ग्वालियर, इंदौर, सीहोर, खंडवा, जबलपुर, रीवा, टीकमगढ़, गंज बसौदा, बारासिवनी यानी कि बालाघाट, पवार खेड़ा, होशंगाबाद, है ना, पवार खेड़ा होशंगाबाद एक ही है। ठीक है, उद्यानिकी महाविद्यालय में मंदसौर और जबलपुर, ठीक है, यहाँ पर छिंदवाड़ा, है ना, सागर, पन्ना, यहाँ पर आप इन कॉलेजेस में आपको आपके घर से जो कॉलेजेस जो कॉलेज आपको पास पड़ता है आप वहाँ पर जाकर ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा सकते हैं। ठीक है, कोई भी कॉलेजेस में आपने 18 से 21 आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिया। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जाने हैं मैंने आपको यहाँ पर पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है, अब क्या करना है, आवंटन पत्रों की ऑनलाइन उपलब्धता, यानी कि आपको 25 से 29 तारीख के बीच आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन से कॉलेज में नाम आया, ठीक है। उस कॉलेज में आपको जाकर बाकी पाँच हज़ार यहाँ पर ऑनलाइन आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। उस पेमेंट की रिसिप्ट आपको उस कॉलेज में ले जानी पड़ेगी जहाँ पर आपका सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। उस कॉलेज में अगर आपको पसंद आता है तो आप उस कॉलेज को, उस कॉलेज में आकर एडमिशन ले लीजिए, बाकी फ़ीस ले जाकर। अगर नहीं आता है तो आप यहीं से एक अपग्रेड का ऑप्शन आता है, अपग्रेड पर क्लिक कर कर आप नेक्स्ट दूसरा अच्छा कॉलेज के लिए वेट कर सकते हैं। अपग्रेड में क्या होगा, आपके पास जो कॉलेज है वो तो आपके पास रहेगा ही रहेगा, आप दूसरे कॉलेज के लिए भी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं काउंसलिंग शुल्क का भुगतान, ठीक है। 25 से 29 के बीच में ही आपको 5000 पे करने पड़ेंगे। ये 5000 क्यों करने पड़ते हैं, ये नॉन रिफंडेबल होता है, ये आपकी फ़ीस में ऐड हो जाता है। जैसे कि आपकी फ्री सीट में लगभग उन्नीस हज़ार फीस लगती है तो पाँच हज़ार आपकी फ़ीस में ऐड हो जाएगी ऑनलाइन पे करने से। बाकी जितनी फ़ीस बची है आपको ऑफलाइन जाकर वहाँ पे करनी पड़ेगी, ठीक है। पच्चीस से उनतीस के बीच आपको ऑनलाइन पे करना पड़ेगा पाँच हज़ार। अगर नहीं करते हो तो आपकी सीट लॉक नहीं होगी और आपकी सीट किसी और को अलॉट हो जाएगी, ठीक है। और तीस से एक के बीच आपको यहाँ पर आप जिस कॉलेज में आपका सिलेक्शन हुआ है वहाँ पर जाकर अपना एडमिशन करा लीजिएगा। I hope आप समझ गए होंगे। आपके जो भी डाउट्स आते हैं आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आपके सारे डाउट्स के यहाँ पर रिप्लाई करूंगा। और टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल में ज्वाइन करना मत भूलना। और अगर आपसे फिर से बता रहा हूँ, अगर आपसे प्रेफरेंस लिस्ट बनाते नहीं आता है या काउंसलिंग करते भी नहीं आता है तो मैं आपको हर एक डिटेल दूंगा, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फीस कितनी लगने वाली है, हर एक आपको डिटेल दूंगा। ओनली फिफ्टी नाइन रुपीज़ में आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स दूंगा, कैसे बनाना है, मेडिकल सर्टिफिकेट कैसे बनाना है और आपको डोमिसाइल कैसे बनाना है। जितने भी आपके यहाँ पर डाउट आते हैं, जो आपके पास नहीं है, माइग्रेशन नहीं है, टीसी नहीं है, तो आपको कहाँ से बनवाना है, किससे बनवाना है, सारी आपको डिटेल दूंगा मात्र फिफ्टी नाइन रुपीज़ में। तो आपके रैंक कैटेगरी स्कोर के अकॉर्डिंग आपको preference list, best preference list आपको बना कर दूंगा, जिससे आपका सिलेक्शन तो छोड़ो, आपका अच्छा कॉलेज में आपको एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो।